In this question we want to evaluate sum of cos square r pi by n from r is equal to 1 to n minus 1. तो अगेन अगर हम देखेंगे तो हमारे पास में ऐसी कोई सीरीज नहीं होती जिसमें क्या होता है स्क्वायर टर्म्स का सम का फॉर्मूला हो। तो बट अगेन हमें एक फॉर्मूला पता होता है, जैसे अगर हमारे पास में लिखा होता है two cos square x minus one तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, इसे हम कॉस टू एक्स लिख सकते हैं। ओके, तो यहाँ से अगर हम वैल्यू देखेंगे तो वैल्यू क्या जाएगी, sigma r is equal to one to n minus one, one to n minus one, और cos square r pi by n को मैं क्या लिख सकता हूँ, इसे मैं लिख सकता हूँ cos two r pi by n plus one by two. यहाँ से मैं इसे ऐसे लिख सकता हूँ cos of two r pi by n, फिर आएगा क्या प्लस में वन अपॉन में आ जाएगा टू। नाउ अब हमें क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन है n is greater than equal to two. तो अगेन अगर हम देखेंगे तो वन तो हमारा कांस्टेंट है, तो हम क्या कर सकते हैं इस समेशन को है ना दो अलग अलग पार्ट में ब्रेक कर देते हैं। तो एक बार क्या करूँगा, one by two constant term है, इसे मैं ऐसे ही बाहर मल्टीप्लीकेशन में ले लेता हूँ। अब अंदर सिग्मा को मैं ना दो बार अप्लाई कर देता हूँ, एक बार मैं सिग्मा अप्लाई कर देता हूँ r is equal to one to n minus one आ जाता है cos of two r pi by n, और फिर दूसरी बार मैं सिग्मा अप्लाई कर देता हूँ वन के ऊपर, तो आ जाएगा sigma r is equal to one to n minus one times one. Okay, तो ये हमारा समेशन हो गया। नाउ अगेन अगर हम पहली सीरीज को देखें, पहली सीरीज को, ठीक है, तो पहली सीरीज में क्या है, r की वैल्यू मैं वन पुट करूंगा, तो एक बार मैं पुट करता हूँ, ठीक है, तो ये सीरीज क्या हो जाएगी हमारी, it is equal to r one put करने पे वैल्यू क्या जाएगी, cos of two pi by n, फिर r की वैल्यू टू पुट करूंगा तो हो जाएगी cos of four pi by n, फिर प्लस में क्या हो जाएगा cos of six pi by n. ऐसे ही करते हुए लास्ट एंगल क्या होगा इस सीरीज का, cos of two n minus two, क्योंकि एन माइनस वन पुट करेंगे ना तो two n minus two pi by n. Now and plus में क्या होगा, हम वन को कितने टाइम सेट कर रहे हैं, r is equal to one से एन माइनस वन जा रहे हैं, तो वन से अगर हम एन माइनस वन तक जा रहे हैं तो कितनी टर्म्स हो जाएंगी एन माइनस वन, तो हम वन को n minus one times add करें तो आ जाएगा प्लस में एन माइनस वन। ओके, अब इस सीरीज को ऐड करने का हमारे पास में एक फॉर्मूला होता है। तो जो हमारा कॉस सीरीज का सम होता है जब एंगल ए बी में होते हैं उसका फॉर्मूला क्या होता है, पहले हम फॉर्मूला देखते हैं, ठीक है। तो फॉर्मूला होता है हमारा, अगर हमारे पास में पहला एंगल, एंगल है अल्फा, कॉस अल्फा, और हर बार क्या हो रहा है अब एंगल इंक्रीज करते जा रहे हैं कितना, बीटा से, तो अल्फा प्लस बीटा, फिर आएगा प्लस में cos of alpha plus two times of beta and up to कहाँ तक, लेट से total number of terms n है, है ना, तो क्या हो जाएगा अगर एन टर्म्स है तो एन टर्म क्या हो जाएगी इस एपी की? A plus n minus one in times of d तो जाएगा n minus one times of d d क्या है यहाँ पे? बीटा तो अब इस एपी का जो सम होता है, वो क्या होता है? वो होता है equal to sine of n beta by two यहाँ पे हम लिख लेते हैं साइन ऑफ़ एन क्यों? जितने भी नंबर ऑफ़ टर्म्स होती हैं, उतने times of common difference by two upon में होता है हमारे पास में sine of common difference by two तो sine of beta by two ठीक है? और फिर मल्टीप्लिकेशन में होता है cos of cos of two a plus n minus one beta by two ठीक है? ये क्या होता है? ए बी फ़र्स्ट टर्म और बीटा क्या है? कॉमन डिफरेंस बाय टू यहाँ पे बीटा की जगह हम कॉमन डिफरेंस डी से भी रिप्रेजेंट कर सकते थे। तो टोटल नंबर ऑफ़ टर्म्स कितनी है? अगर एन है तो। अब हमारा एक्सप्रेशन देखते हैं। हमारे पास में टोटल नंबर ऑफ़ टर्म्स कितनी है? अगर हम देखेंगे, हमने समेशन अप्लाई किया है r is equal to one से एन माइनस वन तो हमारी टोटल नंबर ऑफ़ टर्म्स कितनी है? एन माइनस वन तो जो हमारी सीरीज़ है उसका सम क्या जाएगा? उसका सम हो जाएगा equal to one by two बाहर कॉमन है ही सही, है ना? अब फॉर्मूला अप्लाई करते हैं एन माइनस वन टर्म्स है तो क्या जाएगा? अंदर हमारे पास में जाएगा sine of n minus one by two और बीटा की वैल्यू यहाँ क्या है अगर हम देखें तो कॉमन डिफरेंस है टू पाई बाई वन ऐसा जाएगा n minus one by two और बीटा कितना है हमारा? टू पाई बाई एन फिर अपॉन में क्या जाएगा? Sine of sine of what beta by two तो बीटा कितना है? टू पाई बाई एन तो ओनली हो जाएगा क्या? पाई बाई एन फिर आएगा कॉस ऑफ़ अब कॉस ऑफ़ मल्टीप्लिकेशन में आएगा cos of two a two a कितना हो जाएगा? Four pi by n four pi by n फिर प्लस में क्या आएगा हमारे पास में? प्लस में आएगा हमारे पास में एन माइनस वन तो हमारे वाले केस में टोटल नंबर एन क्या है? यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ़ टर्म्स है और हमारे में टोटल नंबर ऑफ़ टर्म्स कितनी है? टू है। एन माइनस वन है। तो यहाँ क्या जाएगा? N minus one minus one is n minus two तो जाएगा n minus two times of beta beta कितना है? टू पाई बाई एन और अपॉन में क्या जाएगा हमारे पास में? टू ठीक है? और प्लस में क्या है? प्लस में एन माइनस वन है। क्योंकि हमने सिग्मा वन को कितनी बार ऐड किया था? वन से लेकर के एन माइनस वन तक आर के लिए। नाउ सी अब देखते हैं सम क्या जाएगा। It is equal to one by two ऊपर आ जाएगा हमारे पास में क्या? Sine of n minus one pi by n तो जाएगा sine of n minus one pi by n upon में क्या जाएगा? Sine of pi by n और फिर कॉस में क्या जाएगा? कॉस में अगर हम देखेंगे तो four pi by n plus two pi यहाँ से आएगा cos of Four pi by n, four pi by n plus two pi minus four pi by n और अपॉन में क्या जाएगा? अपॉन में आएगा टू प्लस में आ जाएगा एन माइनस वन। तो अगेन अगर हम देखेंगे, यहाँ से क्या जाएगा? फोर पाई बाई एन और minus four pi by n तो कैंसिल आउट हो जाएगी वैल्यू, बचेगा क्या? ओनली कॉस टू पाई। तो वैल्यू क्या आएगा यहाँ से? One upon two sine of n minus one by n pi और अपॉन में आ जाएगा हमारे पास में sine of pi by n और कॉस टू पाई की वैल्यू क्या आती है? Equal to one. Oh sorry, नीचे क्या है इसमें एंगल में हाफ भी था, मैं भूल गया। तो ये cos two pi by two means हो जाएगा कॉस पाई हो जाएगा, कॉस पाई की वैल्यू क्या आती है? माइनस वन। ओके, और प्लस में क्या है हमारे पास में एन माइनस वन और ये पूरा मल्टीप्लिकेशन में है वन बाई टू से। तो ये आ गया हमारा सीरीज का सम। अब अगेन अगर हम देखेंगे तो हमें पता है साइन पाई माइनस थीटा क्या होता है, हमें पता है sine pi minus theta sine theta होता है। तो अगेन हमारा जो ऊपर वाला एंगल है साइन वाला, इसे मैं उस तरीके से ब्रेक करता हूँ। तो ये क्या जाएगा साइन ऑफ जाएगा pi minus n minus one by n pi आ जाएगा और अपॉन में आ जाएगा sine pi by n, sine pi by n और आएगा प्लस में एन माइनस वन और यह भी क्या है minus. Now let's see simplify करेंगे तो हम वैल्यू क्या आ गई यहाँ से वन बाई टू, फिर आ जाएगा एन पाई, इसे पूरा एंगल सिंप्लीफाई कर लेंगे तो ऊपर आ जाएगा हमारे पास में क्या sine of n pi minus n pi plus pi upon में आ जाएगा क्या हमारे पास में एन अपॉन में है एन और नीचे भी है हमारे पास में क्या sine of pi by n और माइनस यहाँ पर है, तो ये वैल्यू वन के इक्वल हो गई प्लस में एन माइनस वन, तो पूरी वैल्यू क्या जाएगी एन माइनस वन यहाँ से और माइनस वन यहाँ से, तो जाएगा एन माइनस टू और वन बाई टू मल्टीप्लीकेशन में, तो n minus two by two. तो सम ऑफ सीरीज क्या आ गया हमारे पास में n minus two by two.